सभी मित्रों का स्वागत करता हूँ। रीट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बहुत जल्द होने वाले हैं, इसलिए जो भी मेरी बहनें मेरे भाई जिनके रीट में 120 प्लस नंबर आ रहे हैं, वह जो मैं बताऊंगा वह डॉक्यूमेंट कंप्लीट कर ले। क्योंकि साथियों हमारा बहुत सी बार हमने देखा कि बहुत अच्छे नंबर लेके आते हैं बच्चे, लेकिन डॉक्यूमेंट कंप्लीट नहीं होने की वजह से उन्हें बहुत समस्या का सामना करना पड़ता है। इसलिए मैं जो डॉक्यूमेंट बताऊँ इनको आप एक कागज़ पर नोट कर लेना और ये डॉक्यूमेंट जैसे जैसे आपके कंप्लीट होते हैं आप उन पर टिक लगाते जाना और आप ये काम अभी से प्रारंभ कर दें, क्योंकि जो भी ये गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट है इनको बनने में समय लगता है, ऐसा नहीं है कि एक ही दिन में कंप्लीट हो जाएंगे। तो आप सभी जिनके भी 120 प्लस नंबर आ रहे हैं वह मेरी बात पर ध्यान दें और डॉक्यूमेंट कंप्लीट कर ले। आप ये ना सोचें कि सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, ये सब वक्त बताएगा आगे क्या होगा और क्या नहीं होगा, ये हम डिसाइड नहीं करेंगे, ये वक्त करेगा डिसाइड। इसलिए जिसके भी 120 प्लस रीट के रिजल्ट में है वह ये ये डॉक्यूमेंट कंप्लीट कर ले, ठीक है। तो मैं बता दूं आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट कंप्लीट करने हैं। देखो साथियों, बहुत सी बार क्या है कि समस्या ये होती है कि लोग क्या कि एप्लीकेशन फॉर्म तो मतलब कबाड़ लेते हैं, लेकिन उनको क्या है कि एडमिट कार्ड एडमिट कार्ड भी आपका एग्जाम हो चुका ना, तो आप एडमिट कार्ड को इतना ध्यान से नहीं रखोगे। जबकि साथियों मैं आपको बता दूं, जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तब आपका एप्लीकेशन यानी जो हार्ड कॉपी जो आपने आवेदन किया वो आवेदन फॉर्म और उसके साथ में एडमिट कार्ड आपको अटैच करना होगा। ये अनिवार्य शर्त है इसकी। जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाओगे तब आपको एप्लीकेशन फॉर्म और एडमिट कार्ड दोनों साथ में अटैच करने होंगे। तो अभी से आप एडमिट कार्ड की दो चार फोटो कॉपी और जो आपके आवेदन फॉर्म है इसको संभाल के रख ले, और अगर आपके पास अभी ये है तो आप इस पर टिक लगा दे। इसी के साथ में आगे देखते चलते हैं, दसवीं की मार्कशीट आपके पास होगी, बारहवीं की मार्कशीट और आपके बीए बीएससी बीकॉम की मार्कशीट और डिग्री लेके आ जाना कॉलेज से। ध्यान रखना ये डिग्री आपको अनिवार्यता चाहिए इसमें। आप तीनों तीन साल के रिजल्ट आपके पास हैं, ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन डिग्री भी आपको इसमें वहाँ पे मांगी जाएगी, तब आपको डिग्री देनी पड़ेगी। इसलिए आप कॉलेज से जाके डिग्री लेके आ जाना जिनने हाल ही में ये कंप्लीट किया है। और अगली बात कर लेते हैं हम, तो अगला जो है आपके बीएड और बीएसटीसी की मार्कशीट और इसकी डिग्री, ध्यान रखना बीएड इसकी भी डिग्री आती है और डिग्री लेके आनी है आपको, और इसके जो आपकी मार्कशीट है अंक तालिका वो आपको इसमें चाहिए। फिर इसके बाद का जो डॉक्यूमेंट है वो है आपका मूल निवास। मूल निवास प्रमाण पत्र भी आपका इसमें अनिवार्यतः चाहिए, कोई इसका विकल्प नहीं होगा। और इसको बनने में मैं बता दूं आपको पाँच से सात दिन तो कम से कम लगते हैं। अब अधिक कितने लेते हैं वो बनाने वाले के ऊपर निर्भर करता है, लेकिन ये एक दिन में कंप्लीट नहीं होंगे ये डॉक्यूमेंट। इसके बाद में जो आपने लास्ट ईयर जहाँ से भी किया, लास्ट स्टडी आपने की, वहाँ से आपको चरित्र प्रमाण पत्र मिलेगा और उसकी तीन कॉपी करवा लेना वहीं से।
और फिर इसके बाद में आपका जाति प्रमाण पत्र, ध्यान देना चाहती हूँ, इसमें जाति प्रमाण पत्र में अधिकांश विद्यार्थी को मतलब प्रॉब्लम होती है। प्रॉब्लम क्या होती है कि वो ये देखते हैं कि हमारा जाति प्रमाण पत्र डिजिटल है और अभी नया है, लेकिन आपको मैं बता दूं कि जाति प्रमाण पत्र जो है ना छः माह से पुराना नहीं होना चाहिए। ये बात आपको स्पष्ट समझ में आ जानी चाहिए कि जाति प्रमाण पत्र है जिसका भी छः माह आज से आज से या जिस दिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे उस दिन से छः माह पुराना है तो वो नहीं चलेगा, डायरेक्ट डॉक्यूमेंट को बाहर कर देंगे आपको। इसलिए आप ज़्यादा मतलब लॉजिक न लगाएँ और जाति प्रमाण पत्र नया बनवा ले, यही इसी में हमारी भलाई है, ठीक है। फिर बनेगा आपका पुलिस वेरिफिकेशन, ये भी साथ में छः माह से पुराना नहीं होना चाहिए, ध्यान रखना। ये आपके थाने से बनेगा, ये इसमें आपको ऊपर केस वगैरह इसके बारे में देखा जाएगा, तो ये ये भी आप अभी से इसकी प्रक्रिया स्टार्ट कर देना, ठीक है ना। ऐसा नहीं होगी फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तारीख आ जाए एक दिन में, मैंने बता दिया नहीं बनेंगे, इसमें समय लगेगा। फिर आपका मेडिकल सर्टिफिकेट बनेगा। और अगर ध्यान देना आप, इसमें बहुत से बच्चे लापरवाही करते हैं कि क्या है यार लगा देंगे कुछ भी, लेकिन ध्यान रखना विवाहित और अविवाहित प्रमाण पत्र आपको अनिवार्यतः उपलब्ध कराना होगा वहाँ पर। अगर आप लापरवाही कर रहे हो ना किसी के बहकाव में आके कि यार ये नहीं लगता, नहीं, ज़माना चेंज हो गया, पहले नहीं लगता था, अब ये अनिवार्यता है, ध्यान रखना। आपकी पंचायत से बनेगा ये, विवाहित मैरिज हो तो मैरिज सर्टिफिकेट लगा देना और अविवाहित हो तो अविवाहित लगा देना। फिर आता है साथियों शपथ पत्र, ये उसी समय बनेगा आपका, और आपके जो द्वारा जो भी डॉक्यूमेंट वहाँ पे दिए जाएंगे उसका एक घोषणा पत्र बनेगा, ये भी वहीं पे बनेगा। ये दोनों मैंने लास्ट में इसलिए रखे, ये तो वहाँ पे बन जाएंगे, लेकिन ये जो जो भी मैंने डॉक्यूमेंट बताया ना, ये आपको अभी कंप्लीट करने पड़ेंगे साथियों। इसका आप एक बार स्क्रीनशॉट ले सकते हो और आराम से आप देख सकते हो इसको। तो ये ये डॉक्यूमेंट आप कंप्लीट कर लेना। और भी कोई जानकारी होगी भी या फिर और भी कोई ऐसी बात होगी तो मैं इस चैनल के माध्यम से आपसे शेयर कर दूंगा, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। धन्यवाद साथियों। और भी कोई समस्या हो तो कमेंट में कमेंट करें।